तो हेलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, what's up and welcome back to आपका अपना YouTube channel vedantu neet made ejee। और, अ, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, NEET in 140 Days हम लोगों को आज कंप्लीट करना है हमारा चैप्टर structure of atom. ठीक है, तो हम लोगों ने पिछले लेक्चर में क्या पढ़ लिया था? हम लोगों ने पिछले लेक्चर में नील बोर के मॉडल तक की बात कर ली थी। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी और बहुत इंपॉर्टेंट सी अपडेट मैं आप सब लोगों को देना चाहता हूं कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो मेरे प्यारे बच्चों हमारा Telegram channel neet made ejee join कर लो, क्योंकि इस Telegram चैनल पर आपको हमारे weekly schedules, daily quizzes, live alumni के साथ में हमारे sessions, daily notes, weekly test, Pratigya series के बारे में अपडेट और अब हमारी जो नई पीवाईक्यू सीरीज आ रही है उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी। लिंक आप लोगों को मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल के दे रखा है, ठीक है। उसके अलावा गाइज एक और बहुत important update, vedantu daily practice problem. Guys ये जो स्लाइड आपको दिख रही है vedantu डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम की, ये इसका लिंक भी हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप जाएं और उस लिंक पर क्लिक करें। चैप्टर खत्म होने के बाद आपको हमारे 10 क्वेश्चंस मिलेंगे जो आप लोगों को प्रैक्टिस करने में मदद करेंगे structure of atom की। और ऐसे ही vedantu के आने वाले हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस प्रकार का लिंक मिलेगा और चैप्टर रिलेटेड 10-10 क्वेश्चंस मिलेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करें आप लोग काम पर लग जाओ। तो अब शुरू करते हैं हम लोग हमारा ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर। तो गाइज अभी तक आप सब लोग जानते थे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का ड्यूअल नेचर होता है। अभी तक हम लोग सब क्या जानते थे कि हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस का ड्यूअल नेचर होता है। लेकिन एक फाइन डे, एक फाइन डे हमारे ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर के लिए एक कैफेटेरिया में आइंस्टाइन, डी ब्रोगली और, अ, हमारा नील बोर और, अ, हमारा मैक्स प्लैंक, ये सब लोग बैठे हुए थे, बात बात कर रहे थे कैफे में, हंसी मजाक कर रहे थे, लड़कियां ताड़ रहे थे। इसी बीच आइंस्टाइन बोलता है कि सुन बे झंडू, तुम सबसे ज्यादा पावरफुल में है। क्यों भाई तू पावरफुल क्यों है? तो आइंस्टाइन बोलता है सुन बे झंडू, मैंने एक लॉ दिया है जिसे क्या बोलते हैं, E is equal to M C square, मतलब energy is equal to mass into velocity का स्क्वायर। लोगों ने बोला हाँ यार ये थ्योरी तो तेरी बहुत फेमस है, हम सब लोग इस थ्योरी को जानते हैं। इतने में प्लैंक बोला क्यों बे, तू भी तो ऐसे ही बोला है तो मैंने भी तो यही बोला है, E is equal to H C by lambda.
E is equal to H C by lambda. तो इन दोनों की लड़ाई शुरू हो गई। इनकी लड़ाई में नील बोर जोर जोर से रोने लगा, बोलता है मैंने इतना अच्छा मॉडल Of Atom प्रपोज करा पर मैं बोर क्वांटाइजेशन नहीं बता पाया। <laughs> सब उसको चुप कराने के लिए लग गए और प्लैंक और आइंस्टाइन की लड़ाई खत्म हो गई। लेकिन इन दोनों की बात सुन रहा था एक शातिर आदमी जिसका नाम था डी ब्रोगली। डी ब्रोगली बड़ा बदमाश आदमी था। तो डी ब्रोगली ने क्या करा, इन दोनों की बातें सुनकर अपनी लैब में गया। उसने बोला कि आइंस्टाइन ने बोला कि energy is equal to mass into velocity का स्क्वायर, और प्लैंक बोल रहा है energy is equal to H C by lambda. ये इसने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के लिए बनाई, ये इसने हर मैटर के लिए बनाई, तो क्यों ना मैं दोनों इक्वेशन को कंबाइन कर दूं। तो डी ब्रोगली ने क्या करा, he basically put equation number 2 in equation number 1। तो यहां पर क्या हुआ, जब इक्वेशन नंबर 2 को इक्वेशन नंबर 1 में रखा तो एच सी बाय लैम्डा बराबर हो गया एम सी स्क्वायर के, सी से सी कट गया, तो अल्टीमेटली लैम्डा हो गया किसके बराबर, लैम्डा हो गया H upon H upon M into C के बराबर। यानी कि अगर आप यहां पर सी को वेलोसिटी मान रहे हो तो आप वेलोसिटी को v से भी लिख सकते हो। तो यहां पर देयरफॉर एक फॉर्मूला बन गया lambda is equal to H upon mass into velocity. और इस फॉर्मूले से क्या प्रूव हुआ, इस फॉर्मूले से यह प्रूव हुआ कि ना केवल आपके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का बल्कि दुनिया में मौजूद हर एक पार्टिकल का ड्यूअल नेचर होता है। तो यहां पर दिस प्रूव्स, यहां पर this proves that every particle, this proves that every particle have a dual nature. Every, each and every particle have a dual nature like electron, proton, neutron. और यहां पर एक बात और प्रूफ हुई कि वेवलेंथ, कि जो आपकी वेवलेंथ होगी it is inversely proportional to the mass, यानी आपके पार्टिकल का मास जितना ज्यादा होगा, आपके उस पार्टिकल का मास जितना ज्यादा होगा उसकी वेवलेंथ उतनी कम होगी। क्या ये बात समझ में आ गई? और इसी के साथ यहां पर प्रूफ हो गया de Broglie dual nature of matter, de Broglie dual nature of matter. क्या ये बात मेरे प्यारे बच्चों तुमको समझ में आ रही है? क्या इसके अंदर किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम? ठीक है। डी ब्रोगली ने आगे कहा कि क्या तुम जानते हो मास into velocity यानी m multiply by v is equal to momentum, it is equal to momentum denoted by p। तो देयरफॉर आप जब इसकी इक्वेशन ये वाली देखोगे तो h upon m into v है, तो क्या मैं mv की जगह पर रो नहीं लिख सकता? तो यहां पर देयरफॉर आपकी जो नई इक्वेशन हो जाएगी वो हो जाएगी lambda is equal to h upon p, यानी कि मोमेंटम। क्या ये बात समझ में आई प्यारे बच्चों? कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अच्छा, डी ब्रोगली ने एक बात और बोली, भाई ये पार्टिकल्स जो हैं ये कुछ काइनेटिक एनर्जी के साथ मूव करेंगे, लाइक इलेक्ट्रॉन आपके न्यूक्लियस के आसपास एक पर्टिकुलर काइनेटिक एनर्जी से मूव करता है। तो यहां पर काइनेटिक एनर्जी के साथ में भी एक रिलेशन निकाला गया, kinetic energy and dual nature of matter and dual nature relationship. तो यहां पर डी ब्रोगली ने बोला कि मेरे को एक बात बताओ, व्हाट इज काइनेटिक एनर्जी? सबने बोला kinetic energy is half m v square, half m v square. तो डी ब्रोगली ने बोला multiply this equation by mass on both side, by mass on both side. ठीक है, तो भाई यहां पर भी एम के ई हो गया और यहां पर ये हो गया half m square v square. इस टू को उसने बोला इधर ले जाओ तो हो जाएगा two m k E is equal to m square v square. अब आप सब लोग जानते हो m multiply by v is momentum, तो क्या यहां पर एम स्क्वायर वी स्क्वायर को मैं मोमेंटम का स्क्वायर नहीं लिख सकता? बिल्कुल लिख सकता हूं। तो हो जाएगा two m k E is equal to momentum का स्क्वायर। और आप क्या कर सकते हो, under root two m k E is equal to p, यानी momentum. So therefore put this in equation, put this in de Broglie equation. जब आप इसको डी ब्रोगली इक्वेशन में लिखोगे तो यहां पर क्या हो जाएगा, lambda is equal to h upon under root में टू एम के ई। तो ये आपके वेवलेंथ का काइनेटिक एनर्जी के साथ रिलेशन हो गया, मतलब आपके पार्टिकल का जितना मास होगा और जो उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी वो भी डिसाइड करेगी कि उसका वेवलेंथ कितना होगा। ठीक है प्यारे बच्चों, कोई प्रॉब्लम आपको इसके अंदर किसी भी तरीके की? हंड्रेड परसेंट चीज क्लियर हुई? आगे बढ़े। अब यहां पर स्टार बनाकर एक पॉइंट जरूर लिखेंगे कि भाई हम लोग सब जानते हैं कि smaller the mass, smaller the mass greater the lambda, greater the lambda. इसीलिए डी ब्रोगली ड्यूअल नेचर केवल माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स पर एप्लीकेबल होगी, आपके और मेरी तरह बड़े लोगों पर नहीं। यहां पर ब्रैकेट में लिखेंगे that it is only applicable, It is only applicable for, for the microscopic particles. आई बात समझ में? अच्छा, अब जब ये हुआ और जब डी ब्रोगली ने ये इतनी बड़ी बात प्रूव कर दी कि अभी तक तो हम लोग सोच रहे थे कि जो इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, एटम है, ये सिर्फ और सिर्फ पार्टिकल नेचर के हैं, लेकिन अब समझ में आया कि जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के आसपास घूमता है तो वो एक वेवलेंथ भी बनाता है, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी छोड़ता है। और इतनी बड़ी बात प्रूव होने के बाद सब खुश हो गए, लेकिन नील बोर रोने लगा, बोलता अरे मेरा बोर क्वांटाइजेशन तो कोई समझा दो। तो आइंस्टाइन आए, आइंस्टाइन ने बोला, आइंस्टाइन सजेस्टेड कि भाई अभी अभी डी ब्रोगली ने क्या प्रूफ किया कि तुम्हारे न्यूक्लियस के आसपास ये जो इलेक्ट्रॉन एक सर्कुलर पाथ में घूम रहा है, नील बोर बेटा तू बोलता था कि ये सर्कुलर पाथ में सिर्फ घूमेगा, लेकिन बेटा तू ये बताना भूल गया कि जब इलेक्ट्रॉन घूमेगा तो वो साथ-साथ में वेव नेचर भी शो करेगा। मतलब इलेक्ट्रॉन केवल पार्टिकल की तरह नहीं घूमेगा, वो एक वेव की तरह भी शो होगा। मतलब इलेक्ट्रॉन जब इस न्यूक्लियस के आसपास यहां से चलना शुरू करेगा और जब वो चलते चलते अपना एक पूरा सर्कुलर पाथ कंप्लीट कर लेगा तो बेटा वो यहां पर एन नंबर ऑफ वेवलेंथ छोड़ देगा, वो एन नंबर ऑफ वेवलेंथ रिलीज करेगा। और वो कब रिलीज करेगा? जब वो इस सर्कुलर पाथ पर अपना रास्ता पूरा कर लेगा। तो इसका सरकमफेरेंस क्या हो गया? 2 पाई आर। 2 पाई आर क्या है? It is the circumference, it is the circumference, और यहां पर एन नंबर ऑफ वेवलेंथ रिलीज करी गई। क्या ये बात आप लोगों को क्लियर हुई? कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? तो ये आपकी इक्वेशन नंबर 1 हो गई। नाउ इक्वेशन नंबर 2, क्या आप लोग ये नहीं जानते, क्या आप लोग ये नहीं जानते कि इस इक्वेशन को जब मैं रीअरेंज करूंगा तो ये कैसे काम करेगी? या क्या आप लोग ये नहीं जानते कि आपका जो, अ, मोमेंटम होता है वो मास इनटू वेलोसिटी के बराबर होता है? क्या आप लोग ये जानते हैं? हाँ या ना? और अगर आप लोग ये जानते हैं तो ये भी जानते होंगे कि momentum is mass into velocity. और आप सभी लोग ये बात भी जानते हो कि जब आप लोग de Broglie dual nature of matter की इक्वेशन जो कि आपके सामने दे रखी है, lambda is equal to H upon P, Lambda is equal to h upon p. तो जब आप यहां पर इस इक्वेशन को h अपॉन एम वी को, ये वाली लेमडा की वैल्यू को जब आप इसमें पुट कर दोगे तो क्या होगा? तो यहां पर एक काम करते हैं, इस इक्वेशन को यहां से हटा देते हैं और यहां पर डायरेक्टली लिख देते हैं कि भैया lambda is equal to h upon mass into velocity. तो इस इक्वेशन को इस इक्वेशन में जब आप पुट करोगे आपको यहां पर क्या देखने मिलेगा? आपका देखने मिलेगा n multiply by h upon m v is equal to 2 pi r. क्या मैंने सही बोला? तो अब आप इस इक्वेशन को जब आप रीअरेंज करोगे तो 2 पाई को नीचे ले जाओ तो हो जाएगा एन एच अपॉन 2 पाई, और इस मास इंटू वेलोसिटी को यहां ले जाओ तो हो जाएगा एम वी आर. और यही तो है तुम्हारा Bohr quantization. Angular momentum mass into velocity into radius is always equal to N H upon 2 pi, hence proved. तो इससे क्या पता चला? इससे ये पता चला कि आपका जो नील बोर था, नील बोर को ये पता ही नहीं था कि इलेक्ट्रॉन यहां पर ड्यूअल नेचर शो कर रहा है। बेचारा वो तो केवल mass into velocity into radius से एंगुलर मोमेंटम निकाल के खुश हो जाता था, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को वो पार्टिकल नेचर मानता था। लेकिन इलेक्ट्रॉन का तो पार्टिकल नेचर के साथ में वेव नेचर भी है। जब वो न्यूक्लियस के आसपास एक पूरा चक्कर काट लेता था तो वो एन मल्टीप्लाई बाय लैम्डा यानी इतनी सारी वेवलेंथ रिलीज करता था, जब वो एक 2 पाई आर को पूरा घूम लेता था। ये नील बोर बता नहीं पाया और इस वजह से उसको बोर क्वांटाइजेशन को प्रूव करने में प्रॉब्लम हुई। लेकिन डी ब्रोगली ड्यूअल नेचर के बाद अब बोर क्वांटाइजेशन भी प्रूव्ड हो गया। Hence Bohr quantization, we proved Bohr quantization. Bohr quantization is now proved. अब चलते हैं हाइसेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की तरफ। गाइस, हाइसेनबर्ग ने एक सीधी सी बात बोली कि नील बोर भी पागल ही आदमी है, नील बोर पागल आदमी है। लोगों ने पूछा क्यों नील बोर पागल आदमी क्यों है? तो इसने बोला कि मेरा भाई नील बोर बोलता है कि ये इलेक्ट्रॉन है। हमने बोला हाँ। नील बोर ने बोला कि ये इलेक्ट्रॉन अभी इस पाथ में घूम रहा है, इस पाथ में घूम रहा है और ये इसका एक्सपेक्टेड पाथ है। नील बोर का ये कहना था कि ये आपके इलेक्ट्रॉन का, this is electron's expected path, यानी इलेक्ट्रॉन इस पाथ में घूमेगा। तो ठीक है, इलेक्ट्रॉन घूमते घूमते यहां पहुंच गया। लेकिन अब जब आप इस इलेक्ट्रॉन की पोजीशन पता लगाने की कोशिश करोगे तो भाई आपको यहां पर माइक्रोस्कोप लगाना पड़ेगा।
और माइक्रोस्कोप भी कैसा, छोटा मोटा नहीं, हाई रेजोल्यूशन माइक्रोस्कोप आप यहां पर लगाओगे। ये हाई रेजोल्यूशन माइक्रोस्कोप क्या करेगा, मुझे एक बात बताओ, आप मुझे कैसे देख पा रहे हो? जो आपके रूम में रोशनी है वो रोशनी मेरी बॉडी पर गिर रही है और मेरी बॉडी से टकराने के बाद, रिफ्लेक्ट होने के बाद आपकी आंखों में गिर रही है। या मैं कहूं ये जो मेरे आसपास लाइट है ये मुझ पर गिरने के बाद मेरे कैमरे के लेंस में गिर रही है और इस कैमरे के लेंस की वजह से आप लोगों को दिखाई दे रही है। क्या मैं सही बोल रहा हूं? तो यहां पर भी इस इलेक्ट्रॉन को देखने के लिए आपको इस इलेक्ट्रॉन पर एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट गिरानी पड़ेगी। आप यहां पर एक इसके ऊपर लाइट इंसिडेंट कर रहे हो, लाइट कहूं या मैं कहूं फोटोन इंसिडेंट कर रहे हो, फोटोन जिसकी एनर्जी एच न्यू के बराबर है। लेकिन प्रॉब्लम ये हो गई क्योंकि ये लाइट, ये फोटोन भी ड्यूअल नेचर का है और आपके इलेक्ट्रॉन का भी नेचर ड्यूअल है, तो जब ये फोटोन इस इलेक्ट्रॉन से जाकर कोलॉइड करेगा, कोलिजन करेगा, और कोलिजन करने के बाद ये वापस से जाकर कैमरा या माइक्रोस्कोप के अंदर गिरेगा और आपको इलेक्ट्रॉन की पोजीशन दिख जाएगी कि इलेक्ट्रॉन यहां है। लेकिन बेटा आप एक बात भूल गए कि जब इस फोटोन ने आकर इस इलेक्ट्रॉन को मारा होगा तो इसकी मार की वजह से इस फोटोन की एनर्जी इस इलेक्ट्रॉन में ट्रांसफर हो गई होगी, और जब इस इलेक्ट्रॉन में फोटोन की एनर्जी ट्रांसफर हो गई होगी तो इस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ जाने की वजह से ये इलेक्ट्रॉन एक न्यू पाथ पर आगे बढ़ जाएगा। एक्सपेक्टेड पाथ की जगह इलेक्ट्रॉन अब एक नए पाथ पर आगे बढ़ गया। तो इसका मतलब यह है कि इसकी वेलोसिटी चेंज हो गई, यहां पर इसकी वेलोसिटी चेंज हो गई। तो हाइसेनबर्ग ने बोला कि अगर तुम एक इलेक्ट्रॉन की पोजीशन पता लगाने जाओगे तो उसकी वेलोसिटी का पता नहीं लगा सकते, क्योंकि इलेक्ट्रॉन से फोटोन की टक्कर के बाद उसकी स्पीड चेंज हो जाएगी। और अगर आप इलेक्ट्रॉन की ऐसे ऐसे वेलोसिटी पता लगाओगे कि वो इस पर्टिकुलर, अ, पाथ पे किस स्पीड से घूम रहा है, अगर आप ये पता लगाने की कोशिश करोगे तो पोजीशन नहीं पता लगा पाओगे, क्योंकि कभी इलेक्ट्रॉन यहां, कभी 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 यहां, पता ही नहीं चल पाएगा कि कहां है इलेक्ट्रॉन। तो हाइसेनबर्ग ने बोला कि भाई मेरे बच्चों, मेरे गुलजारी लालो, हाइसेनबर्ग ने एक बात बोली मेरे गुलजारी लालो कि एक हर चीज में अनसर्टेनिटी होती है, यानी it states that the position and momentum of microscopic particles.
The position and momentum of the microscopic particles is cannot be determined simultaneously. आई बात समझ में? Simultaneously with accuracy, with accuracy और सर्टेनिटी, यानी एक्यूरेसी और सर्टेनिटी के साथ आप नहीं निकाल सकते। इसके लिए हाइसेनबर्ग ने एक बढ़िया वाला फॉर्मूला भी हमें दिया। हाइसेनबर्ग ने बोला कि भाई delta x that is called as change in position of electron, यानी इलेक्ट्रॉन की पोजीशन में जो चेंज होगा multiply by delta P, change in momentum, change in momentum, यानी कि अगर आप मोमेंटम या वेलोसिटी निकालने जाओगे तो पोजीशन में बदलाव आ जाएगा, पोजीशन निकालने जाओगे तो मोमेंटम यानी कि वेलोसिटी में बदलाव आ जाएगा। तो कितना पोजीशन में बदलाव आ रहा है, कितना मोमेंटम में बदलाव आ रहा है, यानी कितनी अनसर्टेनिटी, यानी कितना वेरिएशन पोजीशन में है एग्जैक्ट और कितना वेरिएशन मोमेंटम में exact is always equal to और greater than H upon four pi. ये इस कांस्टेंट के हमेशा बराबर या होगा या बड़ा होगा। आ गई बात आप लोगों को समझ में? अब यहां पर एक बात और ध्यान रखना, we all know that P is equal to mass into velocity, but delta P is always equal to m multiply by delta V. Why? Because mass is always fixed. Mass is fixed ना, इलेक्ट्रॉन हो तो इलेक्ट्रॉन का मास तो हमेशा फिक्स होगा, लेकिन उसका मोमेंटम और वेलोसिटी बदल सकता है। तो देयरफॉर आपका ये फॉर्मूला हो जाएगा delta x multiply by delta V is greater than equal to H upon four pi M. ये एम को मैं यहां ले आया, तो ये हो गया आपके हाइसेनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। समझ पाए मेरे प्यारे बच्चे इस बात को? क्या आपको इसके अंदर कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? ठीक है। अच्छा, इसी के साथ हमें क्या समझ में आया? इसी के साथ हमें एक बात बहुत इंपॉर्टेंट समझ में आई कि आपका जो एटम है उसकी कोई फिक्स ट्रेजेक्टरी नहीं होगी। Therefore the atoms do not have a fixed trajectory. आपके एटम की फिक्स ट्रेजेक्टरी नहीं होगी। मतलब अगर आपका ये न्यूक्लियस है तो जैसे कि आपको नील बोर ने बोला था कि इस न्यूक्लियस के आसपास आपका इलेक्ट्रॉन इस तरीके से एक फिक्स सर्कुलर पाथ पे घूमेगा, तो ऐसा नहीं है मेरे बच्चों, मेरा बच्चों, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के आसपास इस तरीके से फिक्स पाथ पे कभी नहीं मिलेगा, थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे मिलेगा। मतलब हो सकता है इलेक्ट्रॉन यहाँ मिले, यहाँ मिले, मतलब इलेक्ट्रॉन की जो बाउंड्री होगी ना वो इस तरीके से थोड़ी उबड़ खाबड़ होगी। जैसे हमारे इंडिया की सड़कें गांव में थोड़ी सी उबड़ खाबड़ सी होती है, ये मतलब एटम की फिक्स बाउंड्री नहीं होगी, एटम थोड़ा इस तरीके से उबड़ खाबड़ होगा। ये आई बात समझ में मेरे प्यारे बच्चों? This is how your atom looks like, not what Niels Bohr suggested. तो यहां पर नील बोर के मॉडल का फेलियर का रीजन क्या है? पहली बात तो ये only for hydrogen, it is applicable only for hydrogen and hydrogen like species. दूसरा, दूसरा क्या मेरे प्यारे बच्चों, ये Zeeman effect and Stark effect was not explained. अब आपके मन में सवाल आया होगा सर ये जीमन इफेक्ट क्या है? तो बेटा जीमन इफेक्ट का मतलब है जो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जो होती है ये हाई मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस में स्प्लिट कर जाती है और बिखर जाती है, जो नील बोर ने नहीं बताया था। नील बोर ने क्या बोला था कि भैया मेरी तो लाइन स्पेक्ट्रम जो बना रही है प्रिज्म को पार हुई और तीन लाइन जाकर वॉल पर गिर गई, मुझे वो दिख रही है रेड ग्रीन अल्ट्रा वायलेट। लेकिन जब मैग्नेटिक फील्ड से इन लाइट को पास करोगे तो आपको पता चलेगा कि ग्रीन कलर की लाइट तो और दो तीन छोटे छोटे कलर का मिक्सचर है, मतलब वो ग्रीन कलर शायद येलो और ब्लू कलर की लाइट को मिक्स करके ग्रीन बनी है, जो ये बता नहीं पाया था। तो Zeeman effect is splitting of electromagnetic waves in presence of a very strong magnetic field. And Stark effect क्या है? Stark effect is nothing but the splitting of electromagnetic wave in presence of a very strong electric field. ठीक है, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? अच्छा, it was not able to, he was not able to explain bonding. एक एटम दूसरे एटम के साथ में बॉन्डिंग क्यों करता है, कैसे करता है, किस लिए करता है, नहीं बता पाया। उसके बाद Niels Bohr dual nature of electron को एक्सप्लेन नहीं कर पाया। एंड उसके बाद में हाइसेनबर्ग ने भी एक अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल देकर बता दिया कि भाई ये तो बोल रहा है नील बोर कि इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी मैं फिक्स निकाल सकता हूं। कल की क्लास में वेलोसिटी का फॉर्मूला बताया था। फिर इसने बोला कि मैं तो इलेक्ट्रॉन की पोजीशन भी बता सकता हूं, मैं तो इलेक्ट्रॉन का रेडियस भी पता लगा सकता हूं, सबके इसने फिक्स फॉर्मूले दे दिए। लेकिन ये सब केवल हाइड्रोजन तक सीमित है, उसके आगे नहीं। बड़े और हैवी एटम्स में Heisenberg uncertainty principle, dual nature of electron, ये सब काम करने लगता है। तो इसीलिए नील बोर जो था इसका मॉडल बुरी तरीके से फेल हो गया। समझ में आया इतना? आगे बढ़े, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब शुरू करते हैं क्वांटम मैकेनिकल मॉडल। तो अब शुरू करेंगे हम लोग क्वांटम मैकेनिकल मॉडल। तो गाइस क्वांटम मैकेनिकल मॉडल जो था actually it was given by Schrodinger and Heisenberg. दोनों के नाम जितने गंदे के काम भी उतने ही गंदे, हमारी लगा दी वाट। तो बेसिकली स्क्रोडिंजर और हाइसेनबर्ग का जो मॉडल Of Atom था वो था मल्टी इलेक्ट्रॉन्स के लिए, मतलब ये मॉडल Of Atom आप मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम्स के लिए भी लगा सकते थे और आप ये सिंपल हाइड्रोजन के लिए भी लगा सकते थे, ठीक है। इनका जो मॉडल था, their model of atom was based on uncertainty, was based on uncertainty and uncertainty के अलावा ये और किस चीज पर बेस्ड था? ये बेस्ड था on the basis of uncertainty and dual nature of matter, and dual nature of matter for both single electron and multi electron atoms. आई बात समझ में आप लोगों को? That is Heisenberg and Schrodinger model of atom. यहां पर गाइस स्क्रोडिंजर ने एक वेव इक्वेशन बनाई थी। ये वेव इक्वेशन देखकर हम सब लोगों की वाट लग जाएगी। That is d square psi upon d x square plus d square psi upon d y square plus d square psi upon d z square plus eight pi square m upon h square E minus V psi naught. ये आपकी स्क्रोडिंजर की वेव इक्वेशन थी। अब गाइस इस वेव इक्वेशन के अंदर आप ये जो x, y और z को देखते हो, ये एक्सिस है। इसका मतलब ये था कि आपका जो एटम है, structure of atom है, ये एक थ्री डायमेंशनल चीज है, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, ये एक थ्री एक्सिस चीज है। आई बात समझ में आप लोगों को? यहां पर जो साई है, यहां पर मेरे प्यारे बच्चों ये जो साई बोला गया है that is called as wave function, wave function. लेकिन साई का कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है। साई का यहां पर there is no, no physical, there is no physical significance. आपके साई का यहां पर कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों जब आप यहां पर साई का स्क्वायर कर दोगे तो it shows physical significance, it shows physical significance. और ये हमें क्या बताता है? ये हमें बताता है it basically tells about orbitals, it basically tells about orbitals. और कुल मिलाकर स्क्रोडिंजर वेव इक्वेशन समझने के बाद हमें एक बात तो बहुत अच्छे से समझ में आ गई कि आपका जो एटम होता है, इस एटम के अंदर सबसे पहले आपको मिलते हैं शेल्स, जिन्हें आप लोग एनर्जी लेवल भी बोल सकते हो और जिन्हें आप ऑर्बिट भी बोल सकते हो। फिर आप देखोगे कि शेल के अंदर पाए जाते हैं आपके सब शेल्स। इनफैक्ट सब शेल के अंदर पाए जाते हैं ऑर्बिटल्स, ऑर्बिटल्स जिनके साई स्क्वायर ने आपको जिसके बारे में बताया था। और ऑर्बिटल्स के अंदर यू विल फाइंड इलेक्ट्रॉन्स, यानी जो आपके इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, नील बोर, रदरफोर्ड को तो मालूम ही नहीं था, नील बोर ने बोला था कि आपके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो शेल में होते हैं। फिर एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था सोमरफील्ड, उन्होंने बताया कि शेल के अंदर सबशेल होते हैं, लेकिन बाद में वेव मैकेनिकल मॉडल ने बताया कि एटम के अंदर ऑर्बिटल्स होते हैं जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। मतलब आप समझो कि एटम एक बिल्डिंग है, अब इस बिल्डिंग के अंदर अलग-अलग फ्लोर है, first floor, second floor, third floor, fourth floor. अब मान लो ये जो सेकेंड फ्लोर है, इस सेकेंड फ्लोर की अगर मैं बात करूं तो इस सेकेंड फ्लोर में दो कमरे हैं, एक कमरे का नाम है एस कमरा और एक कमरे का नाम है पी कमरा।
आई बात समझ में? और फिर इस एस कमरे के अंदर इलेक्ट्रॉन है, तो हमें लगता है कि इलेक्ट्रॉन इस बिल्डिंग के अंदर है। हाँ, फिर बाद में नील बोर को लगा कि इलेक्ट्रॉन जो है ये सेकेंड फ्लोर पर है। हाँ ठीक है, गलत नहीं लगा। फिर सोमरफील्ड को पता चला कि इलेक्ट्रॉन इस बिल्डिंग के सेकेंड फ्लोर के एस नाम के कमरे में है। ठीक है, ये भी सही है। लेकिन उस कमरे में भी कहा, भाई कमरा भी तो बड़ा है, कमरे के बाथरूम में है, कमरे की बालकनी में है, कमरे की चेयर पर है कि कमरे के बेड पर है। तो पता चला कि कमरे के बेड पर यह इलेक्ट्रॉन सो रहा है, यानी ऑर्बिटल। तो एटम आपकी बिल्डिंग है, शेल आपके फ्लोर्स हैं, सबशेल आपके कमरे हैं और ऑर्बिटल आपके बेड है जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉन मिल रहा है। इतना ज्यादा अंदर जाना पड़ा हमें एटम के इलेक्ट्रॉन की पोजीशन को पता लगाने के लिए। अब हम बात करते हैं गाइस क्वांटम नंबर्स के बारे में। बेसिकली क्वांटम नंबर्स क्या हैं? तो बेटा बेटी कर, अ, बेसिकली बेटा quantum numbers are nothing but the address, they are nothing but the address of electron in atom. आपके एटम में ये एड्रेस है, this is the address of electron in the atom. आपको क्वांटम नंबर की मदद से ये पता चल जाएगा कि आपके एक ऑर्बिटल का साइज क्या है, आपके ऑर्बिटल का शेप क्या है, आपके ऑर्बिटल का, अ, ओरिएंटेशन क्या है, orientation of the orbital, shells etcetera. क्या ये बात समझ में आई? तो एक एक करके हम सारे क्वांटम नंबर पढ़ना शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहला जो क्वांटम नंबर हमारे पास में आता है that is called as principal quantum number denoted by N. Guys principal quantum number बताता है the shell of the electron, electron कौन से शेल में है। यहां पर अगर एन की वैल्यू 1 है तो हम बोलेंगे इलेक्ट्रॉन हमारा फर्स्ट शेल में है। अगर एन की वैल्यू 2 है तो हम कहेंगे हमारा इलेक्ट्रॉन सेकेंड शेल में है। एन की वैल्यू 3 है तो हम कहेंगे हमारा इलेक्ट्रॉन थर्ड शेल में है, एंड लाइकवाइज। उसके अलावा गाइज आपको ये भी बताता है, it also specifies the size of the shell, it also specify the size of the shell. आपके शेल का साइज क्या है? सिंपल सी बात है, principal quantum number is directly proportional to the size. यानी यहां पर आपके फर्स्ट शेल का साइज छोटा होगा, उससे बड़ा सेकेंड शेल, उससे बड़ा third shell and so on.
कोई प्रॉब्लम मेरे प्यारे बच्चों? उसके अलावा it also specifies the energy, it also specifies the, it also specifies the energy of the shell. आई बात समझ में? एनर्जी ऑफ द शेल के बारे में बताएगा। यहां पर भी principal quantum number is directly proportional to the energy. In fact principal quantum number एक और बारे में बताएगा। It also specifies, principal quantum number also specifies the number of electron present in the atom. एक इलेक्ट्रॉन कितने मौजूद है एटम के अंदर by the use of formula two N square. तो जब आप फर्स्ट शेल में रहोगे तो टू इंटू वन का स्क्वायर यानी मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन आएंगे आपके फर्स्ट शेल। जब आप सेकेंड शेल में चले जाओगे तो टू इंटू टू का स्क्वायर यानी कि एट इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे आपके सेकेंड शेल में। जब आप थर्ड शेल में चले जाओगे टू इंटू थ्री का स्क्वायर एटीन इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे आपके थर्ड शेल में। क्या ये बात समझ में आई प्यारे बच्चों? क्या प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के बारे में सब कुछ क्लियर हुआ? चलिए प्रिंसिपल क्वांटम नंबर समझने के बाद उथल पुथल के छोटे भाई अजीमुथल क्वांटम नंबर की तरफ चलते हैं। Azimuthal quantum number denoted by L. Guys, azimuthal quantum number बताता है that electron belongs to which subshell. यह आपको बताता है कि आपका इलेक्ट्रॉन जो है वो कौन से सबशेल को बिलोंग करता है। In fact azimuthal quantum number also signifies the shape of the orbital. Very important. अगर आपको किसी ऑर्बिटल के शेप के बारे में जानना है तो आपको अजीमुथल क्वांटम नंबर के बारे में पता होना चाहिए। अजीमुथल क्वांटम नंबर निकालने का फॉर्मूला होता है एन माइनस वन, यानी प्रिंसिपल क्वांटम नंबर माइनस वन। यहां पर एक स्टार बनाकर सब लोग बात लिखेंगे। जब अजीमुथल क्वांटम नंबर जीरो आए तो आप कहेंगे कि आपके पास में जो सब शेल है, आपके पास में जो सब शेल है वो एस सब शेल है। अगर आपके एल की वैल्यू वन आए, आप कहेंगे आपके पास में पी सब शेल है। जब एल की वैल्यू टू आए तो आप कहेंगे आपके पास में डी सब शेल है, और जब एल की वैल्यू थ्री आए आप कहेंगे आपके पास में एफ सब शेल मौजूद है। आई बात समझ में?
कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? अच्छा, जब एस सबशेल में हो, एल की वैल्यू जीरो हो, तो इसके अंदर मौजूद एस ऑर्बिटल का शेप स्फेरिकल होगा। पी सबशेल में मौजूद पी ऑर्बिटल्स का शेप डम्बल शेप होगा। डी ऑर्बिटल का shape double double dumbbell and donut shape होगा। हम इसके बारे में पढ़ेंगे, लेकिन एफ ऑर्बिटल के शेप के बारे में हम कोई बात नहीं करेंगे, बहुत डिस्ट्रैक्टेड और बिखरा हुआ होता है, we don't talk about it, ठीक है, कोई प्रॉब्लम? तो यहां पर आप इस बात को लिख लीजिए इस तरीके से, ठीक है। अब जब आपका इलेक्ट्रॉन फर्स्ट शेल में होगा तो इसके लिए एल की वैल्यू जीरो होगी। एल की वैल्यू क्या होगी प्यारे बच्चों? जीरो। मतलब मैं कहूंगा मेरा इलेक्ट्रॉन वन एस सब शेल के अंदर है, क्योंकि मैं फर्स्ट शेल पे हूं ना। जब मेरे एन की वैल्यू टू हो जाएगी तब बेटा मेरे अजीमुतल क्वांटम नंबर की वैल्यू क्या मिलेगी मुझे बताओ? वन। लेकिन बेटा हमेशा ध्यान रखना, azimuthal quantum number is always represented, it is always represented by zero to L, it is always represented by zero to L, zero to L. अब क्योंकि यहां पर आपके एल की वैल्यू वन हो गई है, क्योंकि यहां पर आपके एल की वैल्यू इस फॉर्मूले से एन माइनस वन से वन हो गई है, तो यहां पर हम एल की वैल्यू लिखेंगे जीरो कॉमा वन, जीरो भी लिखेंगे वन भी लिखेंगे। नाउ जीरो क्या सिग्निफाई कर रहा है? एस सबशेल, मतलब आपका इसमें इलेक्ट्रॉन टू एस सबशेल में भी है, और वन क्या सिग्निफाई कर रहा है? पी सबशेल, मतलब आपके यहाँ पर इलेक्ट्रॉन टू पी सबशेल के अंदर भी होंगे। जब आपके एन की वैल्यू थ्री हो जाएगी तब आपके एल की वैल्यू हो जाएगी टू, यानी जीरो वन एंड टू। तब हम इस बात को सिग्निफाई करेंगे कि हमारा इलेक्ट्रॉन थ्री एस में भी है, थ्री पी में भी है और अब थ्री डी भी आ गया। जब आपके एन की वैल्यू फोर हो जाएगी तो एल की वैल्यू थ्री हो जाएगी, zero one two and three. Zero का मतलब है आपका इलेक्ट्रॉन फोर एस, वन का मतलब है फोर पी, टू का मतलब है फोर डी और थ्री का मतलब है फोर एफ। इस तरीके से आप अजीमुतल क्वांटम नंबर निकाल सकते हैं। अजीमुतल क्वांटम नंबर के बाद तीसरा क्वांटम नंबर आता है मेरे पास में, जिसका नाम है magnetic quantum number denoted by M. मेरे प्यारे बच्चों, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर बताता है the orbital in which electron is present. आई बात समझ में? कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत? तो यहां पर m निकालने का फॉर्मूला हो जाएगा two L plus one. M निकालने का फॉर्मूला हो जाएगा two L plus one and इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका हो जाएगा minus L two plus L. In fact ये आपको बताता है how many number of orbitals, how many number of orbitals are present in a subshell. एक सबशेल के अंदर कितने नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स मौजूद हैं। तो आप यहां पर देखो कैसे मालूम पड़ेगा हमें, तो जब हमारे n की वैल्यू जीरो होगी तब हमारे L की वैल्यू भी जीरो होगी, तो यहां पर हमारे m की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। क्यों सर? रखो इस फॉर्मूले में वैल्यू L की, टू इंटू एल यानी two into zero, two multiply by zero is zero, zero plus one is one, तो m की वैल्यू क्या हो गई आपके, आपके m की वैल्यू वन हो गई। लेकिन <clears throat> इस m की वैल्यू को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, minus L two plus L. अब क्योंकि L की वैल्यू जीरो हो गई है तो इसका रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा जीरो। अब क्योंकि यहां पर आपका L का वैल्यू जीरो आ रहा है, इट मींस कि आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो वन एस ऑर्बिटल के अंदर मौजूद है। वन एस ऑर्बिटल, और आप लोग सभी जानते हैं कि one S orbital spherical shape का होता है। सिमिलरली जब आपके n की वैल्यू वन होगी तब L की वैल्यू दो रहेगी, जीरो और वन। जब L की वैल्यू जीरो रहेगी तो अगेन आपके m की वैल्यू वन हो जाएगी, और m की वैल्यू वन होने का मतलब है जीरो, क्योंकि जीरो क्यों आया, क्योंकि minus L two plus L से हमने इसको रिप्रेजेंट किया। सिमिलरली यहां पर आपके m की वैल्यू हो जाएगी थ्री, क्योंकि जब आपके L की वैल्यू वन हो जाएगी तो two into one plus one हो जाएगा ना थ्री। तो यहां पर इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, minus L two plus L से, क्योंकि L की वैल्यू वन है तो हम इसको लिखेंगे माइनस वन, जीरो और प्लस वन। आई बात समझ में? अच्छा, अब यहां पर आप एक बात खुद देखो कि ये जो m की वैल्यू है, ये जो m की वैल्यू है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ये यही तो रिप्रेजेंट कर रही है कि कितने नंबर ऑफ सबशेल्स हैं। अब क्योंकि यहां पर m की वैल्यू थ्री आई है, that means there are three subshells. कौन कौन से होंगे वो थ्री सबशेल्स? एक होगा आपका टू एस ऑर्बिटल, जीरो होने की वजह से शेप इसका स्फेरिकल होगा।
ये हो जाएगा टू पी एक्स, एक हो जाएगा टू पी वाई, एक हो जाएगा टू पी जेड, क्योंकि एल की वैल्यू वन मतलब आपका इलेक्ट्रॉन टू पी सबशेल के अंदर है। तो टू पी सबशेल के अंदर तीन ऑर्बिटल्स है, P X, P Y, P Z. इन सभी का शेप क्या होगा? डम्बल शेप। तो अब आपने देखा यहां पर इसने यह भी बताया कि आपके ऑर्बिटल का एक्सिस क्या होगा। तो it also tells about the axis of the orbitals. आपके ऑर्बिटल किस एक्सिस पर है, कैसे हैं, ये उसके बारे में भी आपको बताता है। ठीक है, चलिए चौथा आ जाएगा आपका स्पिन क्वांटम नंबर। समझना इस बात को थोड़ा ठीक से। ये तुम्हारा न्यूक्लियस है, एक इलेक्ट्रॉन इधर और एक इलेक्ट्रॉन इधर है, दोनों इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के आसपास इस तरीके से अपने पाथ पर घूमे जा रहे हैं, लेकिन साथ-साथ में ये इलेक्ट्रॉन अपने खुद के एक्सिस पर भी तो घूम रहे हैं। तो इनमें से एक इलेक्ट्रॉन अपने एक्सिस पर इस तरीके से क्लॉकवाइज घूम रहा है, एक इलेक्ट्रॉन अपने खुद के एक्सिस पर इस तरीके से एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। तो गाइस जब एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं तो स्पिन क्वांटम नंबर हमें क्या बताता है? It tells us about the spin of an electron present in an orbital. एक ऑर्बिटल में आपके इलेक्ट्रॉन का स्पिन क्या होगा। इस स्पिन को डिनोट करने के लिए आप दो चीजों का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर ये एंटी क्लॉक है तो ये माइनस हाफ, और अगर ये क्लॉक है तो ये प्लस हाफ। या तो आप इसको कैसे डिनोट कर सकते हो, एक को अपसाइड वाला एरो और एक को डाउन साइड वाला एरो। अच्छा, ये जरूरी नहीं है कि क्लॉकवाइज को हमेशा प्लस हाफ बोले, क्लॉकवाइज को अगर माइनस हाफ बोलोगे तो एंटी क्लॉकवाइज को प्लस बोलना है, मतलब दोनों को एक दूसरे से अपोजिट रखना है, दोनों को एक दूसरे से आपको अपोजिट रखना है। तो यहां पर जब आप देखोगे कि एक ऑर्बिटल को अगर मैंने ऐसे डिनोट करा स्क्वायर बॉक्स से, तो इस ऑर्बिटल के अंदर अगर दो इलेक्ट्रॉन होंगे तो एक ऐसा होगा और एक, एक का स्पिन प्लस हाफ, एक का स्पिन माइनस हाफ। तो इस कंडीशन में इसका नेट मैग्नेटिक मोमेंट कितना हो जाएगा, एक का प्लस हाफ, एक का माइनस हाफ, तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट हो गया जीरो, मतलब ये हो गया डायमैग्नेटिक।
तो इसीलिए हमेशा ध्यान रखना है, केमिस्ट्री में यही बोला जाता है कि अगर आपके ऑर्बिटल के अंदर हैव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, अगर आपके ऑर्बिटल में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, then it shows the magnetic properties, then it shows the magnetic property. समझ में आई ये बात मेरे प्यारे बच्चों? तो क्या आपको सारे के सारे क्वांटम नंबर्स क्लियर हो गए? तो अब एक स्टार बनाकर पॉइंट लिखो जो आप लोगों को एग्जाम में डायरेक्ट फॉर्मूले के तौर पर इस्तेमाल करना है। अगर आपसे कोई पूछता है number of subshell, number of subshell in a principal quantum number is always equal to N. जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है उतने सबशेल होंगे। मतलब अगर आपका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर 3 है तो उसके अंदर 3 सबशेल होंगे, three S, three P, three D. समझ में आ गई बात? दूसरा, number of electron in a shell, एक शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे इसको निकालने का फॉर्मूला होगा आपका टू एन स्क्वायर। दूसरा, number of orbital in a shell, एक शेल में कितने ऑर्बिटल है वो निकालने का फॉर्मूला होगा एन स्क्वायर। मान लो आप सेकेंड शेल में हो तो सेकेंड शेल में कितने ऑर्बिटल होंगे, एन की जगह 2 आ गया, 2 का हो गया स्क्वायर 4, तो 4 ऑर्बिटल्स होंगे, one S, two P x, two P Y, two P Z, हो गए 4 ऑर्बिटल इस तरीके से, ठीक है। देन, uh, बस ये 3 फॉर्मूले आपको बढ़िया तरीके से याद रखने हैं। चलो, तो क्वांटम नंबर्स अच्छे तरीके से समझने के बाद अब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे नोट्स, नोट्स के बाद, नोट्स के पहले क्वांटम नंबर में हम लोग बात करेंगे शेप ऑफ द ऑर्बिटल्स की, शेप ऑफ द ऑर्बिटल्स की। तो गाइस सबसे पहले आपके पास में आएगा एस ऑर्बिटल। आप सभी लोग जानते हैं एस ऑर्बिटल का शेप क्या होता है, वेरी गुड, स्फेरिकल शेप का होता है। इट लुक्स लाइक दिस, एक इस तरीके का स्फेरिकल शेप का ऑर्बिटल होगा जो आपके न्यूक्लियस को चारों तरफ से घेर के रखा होगा। ये है आपका एस ऑर्बिटल का shape, completely spherical. This is how your S orbital looks like.
ये देखो, आई बात समझ में मेरे प्यारे बच्चों? एस ऑर्बिटल, एस ऑर्बिटल के लिए अजीमुथल क्वांटम नंबर की वैल्यू हमेशा जीरो रहेगी। ये first shell, second shell, third shell, fourth shell किसी में भी मिल सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वन एस ऑर्बिटल का अगर हम साइज की बात करें कम होगा, देन टू एस ऑर्बिटल का, देन थ्री एस का, देन फोर एस का। अगर हम एनर्जी की भी बात करें तो एनर्जी के लिए भी आप लोगों को सेम पैटर्न का इस्तेमाल करना है, ठीक है। एस ऑर्बिटल के बाद सेकेंड नंबर पर आता है हमारे पास में हमारा प्यारा पी ऑर्बिटल। पी ऑर्बिटल का शेप कैसा होता है? डंबल शेप होता है। पी ऑर्बिटल का शेप कैसा होता है? Dumbbell shape. यहां पर पी ऑर्बिटल के लिए एल की वैल्यू वन होती है और ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर टू के बाद दिखना शुरू होता है। It is not found in the first shell, not found in the first shell. अगर हम इसके शेप की बात करें तो यहां पर मैं इस तरीके से तीन एक्सिस बनाऊंगा, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस। जब हम शेप देखेंगे तो एक डंबल ऊपर, एक डंबल नीचे। ये तुम्हारा पी एक्स ऑर्बिटल हो गया, ये तुम्हारा पी वाई ऑर्बिटल हो गया और ये तुम्हारा पी जेड ऑर्बिटल हो गया। तो यहाँ पर गाइस आप लोगों के पास में P X, P Y, P Z नाम के तीन ऑर्बिटल्स हो गए। Both of all of them are dumbbell shape. क्या ये बात समझ में आ गई? क्या ये बात समझ में आ गई? जब ये तीनों कंबाइन हो जाते हैं तो ये आपको कुछ ऐसे दिखाई देता है, ये पी एक्स, ये पी वाई और ये पी जेड का एक लोब सामने की तरफ ज्यादा और पीछे की तरफ एक छोटा लोब। तो ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देता है और ये बीच में न्यूक्लियस होता है। आई बात समझ में मेरे प्यारे बच्चों? कोई दिक्कत इसके अंदर, कोई परेशानी? पी ऑर्बिटल के बाद तीसरा आता है हमारा डी ऑर्बिटल। डी ऑर्बिटल में दो शेप होते हैं, एक होता है डबल डंबल, डबल डंबल के अलावा एक होता है डोनट। तो ये कैसे काम करेगा देखो, तो डी ऑर्बिटल के लिए प्रिंसिपल क्वांटम नंबर थ्री से शुरू होगा और इसके लिए अजीमुथल क्वांटम नंबर की वैल्यू होगी टू। अजीमुथल क्वांटम नंबर की वैल्यू टू होगी, विच मींस यहां पर आप लोगों को माइनस वन, जीरो।
Minus two, minus one, zero, plus one and plus two magnetic mom-, uh, magnetic quantum number दिखाई देंगे। यहां पर आपके डी ऑर्बिटल पांच तरीके के होते हैं। यहां पर अपन का डायग्राम बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पांच। इसमें एक्स और वाई एक्सिस के बीच में एक लोब, दो लोब, तीन लोब और चार लोब, ये दो डंबल दिख रहे हैं डी ए और एक्स और वाई के बीच में, इसलिए इसका नाम हो जाएगा डी एक्स वाई। यहाँ पर ये वाई एक्सिस, ये जेड एक्सिस, ये एक लोब डंबल का इधर, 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 दो डंबल्स हैं, दोनों के चारों लोब वाई और जेड के बीच में, तो ये डी वाई जेड हो गया। वैसे ही यहां पर अगर सारे लोब यहां पर इनके बीच में तो ये जाएगा डी जेड एक्स, ये एक्स, ये वाई, एक लोब एक्स पर, दूसरा लोब एक्स पर, एक लोब वाई पर, दूसरा लोब वाई पर, तो ये हो जाएगा D X square Y square, क्योंकि लोब्स के ऊपर है। और यहाँ पर एक लोब तो जेड एक्सिस पर है, लेकिन जो दूसरा लोब है वो इस तरीके से थोड़ा मेदू वड़े जैसा हो गया, डोनट जैसा, तो केवल एक ही लोब होने के से ये डी स्क्वायर हो गया। तो इसका अकेले का शेप डोनट होता है, बाकी सारे डबल डंबल होते हैं। आई बात समझ में? और ये हो गया आपके डी ऑर्बिटल का शेप, ठीक है। अब गाइस बात करते हैं हम लोग आगे नोड्स की। बेसिकली नोड्स आपके एटम का वो एरिया है, हमारे एटम का वो area in an atom where probability, where probability of finding electron is 0%। यहां पर आपको इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना बिल्कुल 0% हो जाएगी। सबसे पहले आते हैं हमारे पास में रेडियल नोड्स। आप खुद डायग्राम के अंदर देखकर समझो रेडियल नोड ने किस तरीके से न्यूक्लियस को घेर रखा है। तो आप देखो जो आपका पहला न्यूक्लियस के आसपास जो आपका पहला ऑर्बिटल है वन एस, इसमें कोई नोड नहीं दिख रहा, इसमें कोई नोड नहीं दिख रहा। और रेडियल नोड निकालने का फॉर्मूला मैं आपको बता दूं गाइज, अगर आप लोगों को रेडियल नोड निकालना है तो रेडियल नोड निकालने का फॉर्मूला है n minus L minus one. This is the formula to find the radial node.
तो यहां पर अगर मैं रेडियल नोड निकालूं वन एस के लिए, तो वन एस के लिए एन की वैल्यू वन और एल की वैल्यू जीरो, तो देयरफॉर रेडियल नोड का formula n minus L minus one, N की वैल्यू वन, एल की वैल्यू जीरो, माइनस वन यानी जीरो, यानी वन एस ऑर्बिटल के अंदर देयर इज जीरो नोड, आपको दिख भी नहीं रहा है। लेकिन जब आप यहां पर टू एस के लिए ऑब्जर्व करोगे तो आप देखो टू एस में ये वाला पूरा पोर्शन आपका वन एस का हो गया और यहां से आपका ये टू एस वाला पोर्शन स्टार्ट हो गया, ये टू एस आ गया, ये वन एस था। तो आप देखो इन दोनों के बीच में ये खाली स्पेस दिख रही है आपको, यही इसका रेडियल नोड है। तो सेकेंड शेल में जाकर आपको एक नोड मिलेगा, फॉर्मूला इज टू एस, एन की वैल्यू टू, एल की value zero, n minus L minus one यानी two minus zero minus one यानी कि one. There is one radial node. वैसे ही थ्री एस में आपको थ्री रेडियल नोड मिलेंगे। वहीं अगर मैं एंगुलर नोड की बात करूं तो एंगुलर नोड मतलब एक पर्टिकुलर एंगल पर, ये जैसे आपका ये पी ऑर्बिटल है, एक लोब ऊपर एक लोब नीचे, इसको यहाँ बीच में से काटने वाला, या मैं कहूं इसको यहाँ बीच में से काटने वाला कि एक लोब ऊपर रह जाए और एक लोब नीचे रह जाए, that is called as angular node. Guys angular node निकालने का फॉर्मूला होता है only and only azimuthal quantum number, only and only azimuthal quantum number. अब क्योंकि एस ऑर्बिटल के लिए, क्योंकि आपके एस ऑर्बिटल के लिए एल की वैल्यू जीरो होती है, यानी s orbital never shows angular momentum. समझ पाए बात को? क्लियर हो गई ये बात अच्छे तरीके से? अब नोट समझने के बाद गाइस हम लोग बात करते हैं एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल्स की। अब देखो यहां पर गाइस अगर मैं बात करूं हाइड्रोजन एटम की, तो गाइस हाइड्रोजन एटम के अंदर क्या होता है, इसके सारे ऑर्बिटल्स आर डीजनरेटेड होते हैं। It's all orbitals, it's all orbitals are degenerated, it's all orbitals are degenerated. Degenerated का मतलब होता है orbitals that have same energy, orbitals that have same energy. तो आप हाइड्रोजन के अंदर देख रहे हो वन एस ऑर्बिटल का तो ठीक है, लेकिन जब आप ऊपर गए तो two S, two P x, two P Y और टू पी जेड सबकी एनर्जी बराबर है। तो यहां पर मैं कहूंगा ये सारे के सारे ऑर्बिटल्स डी।
डीजेनरेटेड है। उसके ऊपर आप देखो three S, three P X, three P Y, three P Z, three D X Y, three D Y Z, three D Z X, three D X square Y square, three D Z square, इन सबकी एनर्जी भी बराबर है, ये भी सारे के सारे डीजेनरेटेड है। आई बात समझ में? तो अगर आपका इलेक्ट्रॉन यहां पर वन एस ऑर्बिटल में मौजूद है और मैं अगर इसको वन एस ऑर्बिटल से जंप कराकर अगर यहां पर सेकेंड शेल पे ले आऊं, तो सेकेंड शेल में आने के बाद ये चाहे तो टू एस में बैठे, ये चाहे तो टू पी एक्स में बैठे, चाहे तो टू पी वाई में बैठे और चाहे तो टू पी जेड में बैठे। इस एक इलेक्ट्रॉन को जंप करके सेकेंड शेल में इन चारों ऑर्बिटल्स में से भी कहीं भी बैठ सकता है, क्योंकि इन चारों की एनर्जी बराबर है। तो जब आप इस इलेक्ट्रॉन को एनर्जी दोगे, इतनी एनर्जी कि ये यहां पहुंच सके, तो इसको जितनी एनर्जी दी उतनी एनर्जी इन ऑर्बिटल्स की है। तो अब ये चाहे तो यहां बैठे, यहां बैठे, यहां बैठे, जहां चाहे ये वहां बैठे। आई बात समझ में? दैट इज एनर्जी। लेकिन गाइस अगर मैं यहां पर बात करूं मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम्स की, अगर मैं यहां पर बात करूं मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम्स की, तो बेटा यहां पर यह काम नहीं करेगा। यहां पर आप देखो, यहां पर आप देखो वन एस के बाद टू एस की एनर्जी और टू एस से ज्यादा टू पी एक्स की एनर्जी है, यानी यहां पर two S and two P are not degenerated. हाँ, two P X, two P Y, two P Z degenerated है। तो यहां पर आप सब लोग एक पॉइंट लिख लो कि पी एक्स, पी वाई और पी जेड की एनर्जी बराबर होती है, इसीलिए ये डीजेनरेटेड कहलाते हैं। यहां पर भी सेम होगा। यहां पर आप देखो, जब आप थ्री पी पर गए तो थ्री पी के बाद ज्यादा एनर्जी फोर एस की आई और फोर एस के बाद थ्री डी की आई। तो थ्री डी में D X Y, D Y Z, D Z X, D X square Y square और डी जेड स्क्वायर, इन सब की एनर्जी भी बराबर है। ये देखो, इन सब की एनर्जी भी बराबर है। तो अब मान लो अगर आपके पास में एक इलेक्ट्रॉन है वन एस में और आपने उसको एनर्जी दी, तो अगर आपने उसको कम एनर्जी दी तो वो केवल टू एस में पहुंचेगा, टू पी में नहीं। अगर वो टू एस में पहुंच गया और आपने उसको थोड़ी सी और एनर्जी दी, तब वो two P X, two P Y या टू पी जेड में से किसी एक में जाकर बैठेगा।
कॉन्सेप्ट समझ में आया? तो इसीलिए किसी भी ऑर्बिटल की एनर्जी पता लगाने के लिए हम यहां पर इस्तेमाल करेंगे बोर एंड बरी रूल। हम यहां पर क्या इस्तेमाल करेंगे? हम यहां पर इस्तेमाल करेंगे Bohr and Bury rule, which is N plus L rule. तो यहां पर ध्यान रखना, greater the N plus L value, greater will be the energy of the orbital. तो वन एस ऑर्बिटल के लिए एन की वैल्यू वन और एल की वैल्यू जीरो, तो वन प्लस जीरो यानी कि वन। लेकिन टू एस के लिए एन की वैल्यू टू, एल की वैल्यू जीरो, टू प्लस जीरो यानी टू। टू पी के लिए एन की वैल्यू टू, एल की वैल्यू वन, तो टू प्लस वन यानी थ्री। थ्री एस के लिए एन की वैल्यू थ्री, एल की वैल्यू जीरो, तो थ्री प्लस जीरो यानी थ्री। थ्री पी के लिए एन की वैल्यू थ्री, एल की वैल्यू वन, थ्री प्लस वन यानी कि फोर। अब फोर एस आएगा, एन की वैल्यू फोर, एल की वैल्यू जीरो, फोर प्लस जीरो यानी कि फोर, और फिर आएगा थ्री डी। सर थ्री डी बाद में क्यों आएगा? भले ही एन की वैल्यू थ्री है लेकिन बेटा एल की वैल्यू तो टू है, तो थ्री प्लस टू यानी फाइव, तो इसके एन प्लस एल की वैल्यू ज्यादा हो रही है इसलिए ये एनर्जी में बाद में आएगा। समझा बच्चे? अच्छा, अब अगर मान लो N plus L value same आ जाए तो क्या होगा देखना। जैसे थ्री डी ऑर्बिटल, इसमें एन प्लस एल की वैल्यू फाइव और फोर पी में एन प्लस एल की वैल्यू फोर प्लस वन यानी कि फाइव, तब इन दोनों में से किसकी हायर एनर्जी होगी? हम कहेंगे फोर पी की एनर्जी हायर होगी। क्यों? तो यहां पर हम ध्यान रखेंगे, if N plus L value is same then prefer N. किसका एन ज्यादा है? जिसका एन ज्यादा होगा, जैसे यहां पर एन फोर का ज्यादा है थ्री से, तो उसकी एनर्जी ज्यादा होगी। और अगर एन भी सेम आता है तो फिर वो डीजनरेटेड होता है। ठीक है, चलो अब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की तरफ चलेंगे। अब हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की तरफ चलेंगे। आफबाउ बोलता है।
Electrons are filled in an atom in the increasing order of the energy of the orbitals. यानी कि अगर आपके एटम के अंदर सबसे पहला इलेक्ट्रॉन रखना है तो सबसे पहले उस ऑर्बिटल में आएगा जिसकी एनर्जी सबसे कम होगी, फिर जब वो ऑर्बिटल भर जाएगा तो उससे ज्यादा एनर्जी वाले में, वो भर जाएगा तो उससे ज्यादा एनर्जी वाले में, और वो चार्ट आपके सामने ये है। सबसे पहले आप इलेक्ट्रॉन भरोगे वन एस में, वन एस के बाद आप इलेक्ट्रॉन भरोगे टू एस में, टू एस के बाद आप इलेक्ट्रॉन भरोगे टू पी में, टू पी के बाद थ्री एस, थ्री पी के, अ, थ्री एस के बाद थ्री पी, थ्री पी के बाद फोर एस, फोर एस के बाद थ्री डी, थ्री डी के बाद फोर पी, फोर पी के बाद फाइव एस, फाइव एस के बाद four D, then five P, then six S and likewise. आप ये मेथड का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। फिर Pauli's exclusion principle, guys Pauli exclusion principle के अंदर ये बात ध्यान रखना, पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल के अंदर क्या होता है, no two electrons with same spin quantum number can be present in an orbital, that is not four values of quantum number should be same. यानी फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास में वन एस ऑर्बिटल है तो वन एस ऑर्बिटल में मौजूद दोनों इलेक्ट्रॉन के लिए एन की वैल्यू वन होगी, एल की वैल्यू जीरो होगी और एम की वैल्यू वन होगी, डिनोटेड बाय जीरो। लेकिन इनमें से एक इलेक्ट्रॉन अगर क्लॉकवाइज होगा तो स्पिन क्वांटम नंबर किसी एक इलेक्ट्रॉन के लिए प्लस हाफ होगा और दूसरे इलेक्ट्रॉन के लिए माइनस हाफ होगा। यानी दोनों इलेक्ट्रॉन के चारों क्वांटम नंबर की वैल्यू कभी सेम नहीं होगी। यानी इन शॉर्ट आपको इलेक्ट्रॉन हमेशा ऐसे भरना है, आप इलेक्ट्रॉन बॉक्स में ऐसे नहीं भर सकते, आप इलेक्ट्रॉन बॉक्स में ऐसे भी नहीं भर सकते।
पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल के बाद अगला आता है हुंड्स रूल। गाइस, हुंड्स रूल ने बड़ी अच्छी बात बोली। हुंड्स रूल ने बोला कि पहले आप एक ऑर्बिटल के अंदर कैसे करोगे, इलेक्ट्रॉन भरोगे, लेकिन अगर आपके पास में कोई डीजनरेटेड ऑर्बिटल आ जाए तो आप उसके अंदर पेयरिंग नहीं करोगे। आप पहले उस डीजनरेटेड ऑर्बिटल को हाफ फिल्ड करोगे, फिर उसको फुल्ली फिल्ड करोगे और उसके बाद फिर आप आगे बढ़ोगे। तो इसने क्या बोला, Hund's rule said that no pairing of electron starts in any degenerated orbital until all the orbitals of the subshell contains one electron with parallel spin. यानी आप फॉर एग्जांपल यहां पर अगर मैं आपसे थ्री डी ऑर्बिटल की बात करूं तो थ्री डी ऑर्बिटल में पांच ऑर्बिटल्स हैं, three D X Y, three D Y Z, three D Z X, three D X square Y square, three D Z square. तो जब आप इलेक्ट्रॉन भरोगे तो पहला इलेक्ट्रॉन आप इसमें भरोगे। अब आप इस ऑर्बिटल को पेयर नहीं करोगे, आप अगला इलेक्ट्रॉन इसमें भरोगे, फिर इसमें, फिर इसमें, फिर इसमें। अब जब सारे इलेक्ट्रॉन के अंदर एक एक, आ, सारे इलेक्ट्रॉन्स आ गए, पांचों के पांचों ऑर्बिटल्स में एक एक इलेक्ट्रॉन आ गए, सबका स्पिन पैरेलल है, तो अब आप वापस पीछे जाओगे और अब आप इसके अंदर इस तरीके से इसकी पेयरिंग स्टार्ट करोगे। आई बात समझ में? This is Hund's rule. अब हम यहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का एक एग्जाम्पल लेके इस चीज को समझते हैं। मान लो मेरे पास में नाइट्रोजन है, एटॉमिक नंबर सेवन, तो सबसे पहले मैं बनाऊंगा वन एस ऑर्बिटल जिसकी एनर्जी सबसे कम है, उसमें एक इलेक्ट्रॉन रखूंगा, हाफ फिल्ड हो गया। अब मैं दूसरा इलेक्ट्रॉन रखूंगा विद अपोजिट स्पिन, हुंड्स के बाद पॉली भी फॉलो हो गया। अब आफबाउ के हिसाब से टू एस पर जाऊंगा, हुंड्स के हिसाब से पहले इसको आधा भरूंगा, फिर इसको पूरा भरूंगा, लेकिन पॉलीज का ध्यान रख के अपोजिट स्पिन। फिर आफबाउ के हिसाब से टू पी एक्स, टू पी वाई और टू पी जेड बनाऊंगा और इसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन यहां रखूंगा, लेकिन अगला इलेक्ट्रॉन यहां रखूंगा क्या? नहीं, क्योंकि अब ये डीजनरेटेड हो गया है, अगला इलेक्ट्रॉन यहां और अगला इलेक्ट्रॉन यहां आएगा।
अब एक बात हमेशा ध्यान रखना, एक ऐसा एटम जिसका ऑर्बिटल फुल्ली फिल्ड हो, they are always highly stable. या तो उसका इलेक्ट्रॉन हाफ फिल्ड हो तो इट आल्सो बिकम्स स्टेबल। तो इसका एक बहुत बढ़िया एग्जांपल होता है क्रोमियम एटॉमिक नंबर 24। गाइस क्रोमियम का जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाओगे तब आप डेफिनेटली उसके वन एस में दो इलेक्ट्रॉन रखोगे, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन रखोगे, टू पी में five, four, five, six, seven, eight, nine और टेन इलेक्ट्रॉन्स रखोगे, फिर थ्री एस में इलेक्ट्रॉन रखोगे, फिर थ्री पी में ऐसे रखोगे एटीन। अब फोर एस आएगा वन टू थ्री फोर और उसके बाद आएगा आपका थ्री डी। अब बात यह हो जाएगी कि सोचने वाला बोलेगा कि भैया इसमें इलेक्ट्रॉन रख दूंगा ट्वेंटी, फिर twenty one, twenty two, twenty three, twenty four. लेकिन अब आप खुद सोचो कि क्रोमियम क्या सोच रहा होगा कि यार काश काश मेरे इस ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन आ जाए तो ये हाफ फिल्ड हो जाएगा थ्री डी पूरा, एक इलेक्ट्रॉन अगर और आ गया तो ये हाफ फिल्ड हो जाएगा। तो लकीली यहां पर आप देखोगे कि फोर एस ऑर्बिटल और three D orbital has very less energy gap. क्यों? क्योंकि इन दोनों के एन प्लस एल की वैल्यू फाइव होती है ना, सेम होती है, तो इनका एनर्जी गैप बहुत कम होता है। तो कम एनर्जी गैप होने की वजह से क्रोमियम अपने एक इलेक्ट्रॉन को उठाकर यहां फेंक देगा, तब यहां पर आपको एक ही इलेक्ट्रॉन दिखेगा और यहां वाला इलेक्ट्रॉन यहां आ जाएगा। फोर एस भी हाफ फिल्ड, थ्री डी भी हाफ फिल्ड। तो क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थोड़ा सा अलग चलता है। ठीक है, ठीक है गाइस, चलो तो with this we have completed the chapter NEET in 140 days हमारा यहाँ पर आज कंप्लीट होता है। अब गाइस आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, हमारी पीवाईक्यू सीरीज, हमारे प्रतिज्ञा बैच को जरूर फॉलो करना। और जो बच्चे सोच रहे थे कि सर NEET in 140 Days का क्या होगा, तो गाइस NEET in 140 Days का कुछ नहीं होगा। हम लोग प्रतिज्ञा बैच में NEET in 140 Days को कंपाइल करके कंप्लीट करेंगे और हम लोग पीवाईक्यू सीरीज के अंदर हमारे पीवाईक्यूज करेंगे। तो NEET in 140 Days अब आपको नहीं दिखेगा, लेकिन प्रतिज्ञा सीरीज कंटिन्यूड रहेगी और, अ, प्रतिज्ञा सीरीज के साथ साथ अब NEET in 140 Days के जगह पर पीवाईक्यू सीरीज आने वाली है। तो गाइज आई होप आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आ गया होगा from my side. Thank you so much for joining. Video पसंद आया तो लाइक जरूर करना, vedantu daily practice problem link पर क्लिक करके जरूर प्रैक्टिस करना, हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन करना। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए hasta la vista, keep watching and keep rocking.